तॉप 4 best 4K camera smartphone under 12,000 तो बहिए अगर आपको 4K shoot करना है, cinematic shoot करना चाहते हो, vlogging करना चाहते हो या YouTube videos के लिटिड आपको smartphone चाहिए, वीडियो एकनि भी अगर आप फोन पर ही करना है, ये वीडियो में specially आपके लिए करना है, तो बात करते हैं सीजर है, number 4 की, बात करो, लेकिन number 4 and number 3 को मैंने दोनों को combine करते है, because दोनों का price range आपको same देखने को मिलता है, and specification भी जाला तर आपको same ही देखने को मिल जाते है, मैं बात कर रहा हूँ, Redmi Note 9 की, and मैं बात कर रहा हूँ, Realme 7i की, दोनों में से जो भी आप लेना चाते हो, आप ले सकते हो, अगर आप Redmi Note 9 आपके लिए perfect deal हो सकते है, and भाई अगर आप Realme 7i आपके लिए perfect deal हो सकते है, दोनों एक trusted brand है, टॉप brand में से आते हैं, दोनों का design उगरा जादा भी आ रहा है, and भाई मुझे Redmi Note 9 का जो design है, जो colors उगरा है, वो बहुत ही जादा सही लगते है, and gray color में वो बहुत ही जादा suit करता है, मैं pick उगरा आपको डाल दूगा, तो दोनों में से आप देख लेना, जो भी आप लेना जाते हो, आप ले सकते हो, मैं दोनों की main specification की बात के लिए तो आपको पता चल जाएगा, कि दोनों में से आपके लिए कौन सा perfect हो सकता है, तो भाई सबसे पहले बात करते हैं, realme 7i की तो डिस्प्ले की बातों को 6.5 इंच IPS LCD देखने को मिल जादी, जो की 90 refresh rate के साथ आदी, जो की gorilla glass 3 की production के साथ देखने को मिल जाती है, परसाइसर की बातों को snapdragon 662 देखने को मिल जाता है, जो की 11 nanometer technology के साथ बेस्ट डेटरी की बात करूँ, आपको 5000 mh की battery मिल जाती, प्लस आपको 18 watt का fast charger देखने को मिल जाता है, camera की बात कर लेते हैं, आपको core camera setup देखने को मिल जाता है, 64 map xl, 8 map xl, 2 map xl, 2 map xl, 2 map xl, मैं आपको बता देना चाता हूँ, आपको core camera setup तो मिल जाता है, लेकिन sorry, आपको 4K option नहीं देखने को मिलता है, आप 4K में record नहीं कर पाऊगा, ठीक है, selfie की बातों को 16 megapixel selfie मिल जाता है, storage की बात करूँ, यह 4 से, 3 से 4 वेरिड में देखने को मिलता है, जो भी आपके budget में range में set बैठता है, मतलब price range में आपके set बैठता है, आपको 11,000 के budget में realme 7i देखने को मिल जाएगा, तो यहार, main specification में आपको बता जिये, realme 7i के, अभी बात कहते है, redmi note 9 की, तो display की बातों को 6.53, full HD plus display मिल जाती है, इसमें भी आपको IPS LCD देखने को मिल जाती है, gaming processor अगर आपने gaming वेरा करनी है, आप दोनों smart phones पे कर्स होगे, आपको कोई भी problem issue नहीं आने वाला, जो यह processor है, यह 12 nanometer technology के साथ based है, जो मैंने आपको realme 7i बताया था, वो 11 nanometer technology के साथ based है, प्रसाइसर थोड़ा सा उसका ज़्यादा बैटर है, तो इस चीज़ को आप द्यान में रखना, storage की बात करूँ, यह 3 से 4 वेरेंट में यह भी देखने को मिलता है, 4GB and 6GB RAM के साथ, जो भी आपके वज़र में यह सेट बैटेगा, आप उसके और जा सकते हो, battery की बात करूँ, दोनों का battery backup आपको same देखने को मिलता है, अगर आप फोर्टोस वगरा क्लिकड़ करने के जादा शकीन हो, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा सही होने वाला, बिकरज इसका जो बैक कैमरा सच में बहुत ही ज़्यादा पिच्चर्ज क्वालिटी उसकी बहुत अपर होती है, सेल्फी की बात करूँ, आपको थोर्डी में अकसर सेल्फी मिल जाते है, प्राइस की बात करूँ, पहले इसका प्राइस आपको 12,000 के बज़ड में अप्रॉक्स देखने को मिलता था, अगर आपने Realme 7i के और जाना है, आप जा सकते हो, मैंने आपको पहले बता दिया, कि आपको 90 रिफ्रेश्ट के साथ उसकी डिस्प्ले देखनी को मिल जाती है, और उसका जो प्रोसेसर है, वो थोड़ा सा ज़्यादा बैटर है, लेकिन उसका जो डिजाइन है, मतलो Redmi Note 9 के जो कलर जाते हैं, जा डिजाइन जा लुक वाइज वो फून ज्यादा बैटर लगता है, Realme 7i से, तो आप देख लेना, अगर आपको डिजाइन मैटर करता है, तो Redmi Note 9 आपके लिए perfect हो सकता, अगर आपको प्रोसेसर जादा तगड़ा चाहिए, अगर आप हार्ड़कोर गेमिंग करना चाहते हो, तो Realme 7i आपके लिए perfect डील हो सकता, आप चावड़ कर सकते हो, लिंक मैंने प्रवाइड किया, अगर आप तो specification पढ़ना चाहते हो, देखना चाहते हो, purchase करना चाहते हो, जैसे भी करना चाहते हो, आप कर सकते हो, आगे बात करते हैं number 2 की, number 2 की बात कर लेते हैं, number 2 पर यार मैंने रख्या Redmi Note 10 को, अगर इस smartphone की बात करूँ, सबसे पहले ये नया लाउंच हो, और इसके color वगरा बहुत ही ज़्यादा प्यार ही देखने को मिलता है, आपको color wise तो बहुत ही पसंद आने वाला है, और इसकी look भी बहुत ही अपर है, और back side में जो camry की shape है, वो इसको बहुत ही ज़्यादा suit करती है, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये 3 glass में देखने को मिलता है, 3 weight में आता है, ये phone plus आपको super amulet display देखने को मिल जाती है, जो कि gorilla glass 3 की production के साथ देखने को मिलती है, तो यार, 11-12000 के budget में आपको super amulet display देखने को मिल जाती है, वो सच में आपका जो experience है, अगर आप Netflix, spam video, YouTube देखने के ज़्यादा चुकिन हो, आपके लिए perfect deal होने वाले, इसमें आपको snapdragon 6, 7, 8 देखने को मिल जाता है, जो कि 11 nanometer technology के साथ बेज जाती है, अगर आप gaming बगारा करना जाते हो, hardcore gaming भी करना जाते हो, आप easily normally कर सकता, आपको कोई भी problem issue नहीं आने वाल, आपको core camera setup देखने को मिल जाता है, जिस पे आप 4K video recording कर सकते हो, 30 fps पर टिक है, आपको 30 map अपक से selfie मिल जागी, अगर आप इस फून को लेना जाते हो, तो भाई आप वाइड कलर में देख लेना, बिकाज इसको वाइड कलर बहुत ही जादा सूट करता है, अभी बात के लेते हैं, इसके main specification की थोड़ा सा deeply में आपको बता देता हूँ, यह डिस्प्ले की बातों को 6.43 जो सुपर एम लेंट डिस्प्ले मिल जाती, जो कि Gorilla Glass 3 की प्रडेक्शन के साथ देखने को मिलती है, पर सैसर की बातों को Snapdragon 6-7-8 देखने को मिल जाती है, जो कि 11 नानोमेटर टेक्नोलोजी के साथ बेस दाए, बेंटरी की बात करूँ, आपको 5000 mAh की बेंटरी मिल जाती है, प्लस आपको 33 वाड का Fast Charger देखने को मिल जाता है, कैमरे की बातों को Cod camera setup मिल जाता है, प्लस पर ही मैं आपको कैया दना चाता हूँ, अगर आपको camera के related smartphone चाहिए, अगर आपने video recording करने हैं, photos लेने हैं, reels बनाते हो, tik-tok बनाते हो, आपके लिए ये smartphone perfect deal हो सकता है, selfie की बातों को 30 में आपको selfie मिल जाती है, प्लस आपको selfie भी अच्छी मिल जाती है, प्लस camera application में आपको कई ऐसे features मिल जाते हैं, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखने हैं, अगर आप इसको लेना चाहते हो, आप ले सकते हो, अगर आपने सिर्फ चाओड करना है, आप च्याकोट भी कर सकते हो, storage की बात करूँ, ये दो विड़े में देखने को मिलता, 4GB और 6GB RAM के साथ, आप देख लेना, जो भी आपके budget range में set बैठ आप जा सकते हो, price range में आपको पहले भी बता दिया, कि आपको 12,000 से लेके, 14,000 के budget range में ये मिल जाता है, 12,000 के budget range में आपको 4GB RAM के साथ देखने को मिलेगा, तो आपका अगर budget है, 12,000, आप पैसे pay कर सकते हो, मतलब ये phone को purchase कर सकते हो, आपका पैसा खराब नहीं जाने वाला, because specification के according, पूरा loaded आपको smartphone देखते हैं को मिल जाता है, तो या design look wise तो बहुत या पर है, इसके color का नहीं मैंने आपको पहले भी बता दिया, कि 3 colors में देखने को मिलता है, 3 new colors को बहुत ही जादा suit करते हैं, हाथ में पकड़ाओगा, कहीं hold करके लेकर जाओगे यार, वो suit करने वाला है, आगे बात करेते हैं number 1 की, number 1 की बात करें, number 1 पर यार, मैंने रख्या Poco M2 Pro को, तो सबसे पहले भी मैं आपको बता देना चाता हूँ, अगर आपने gaming करनी है, multitasking करनी है, कोई heavy application download and install करनी है, तो आपके लिए perfectly deal हो जेगी, अगर आपने long time phone है, इसको रखना है, use करना है, कोई heavy work करना जाते हो, आप सभी के लिए perfectly deal हो, पोको M2 Pro में जादे समय खराब नहीं करता, सीधी बात करते हैं, main specification की, तो यह display की बातों को 6.67-inch display देखने को मिल जाते है, जो कि 60 refresh rate के साथ आती, मैंने 120 लिखा है, लेकि 60 refresh rate के साथ देखने को मिलती है, अब processor की बात करो, तो आपको lagging issue नहीं देखने को मिलेगा, कोई भी problem नहीं आने वाली, अगर आप multi task भी करना जाते हो, storage की बात करो, आपको 6 GB RAM के साथ देखने को मिलेगा, प्लस आपको 128 GB storage देखने को मिल जाती है, battery की बात करो, आपको 5000 mAh की battery मिल जाते है, अगर मेरा budget होता 12,000 तो मैं काउंट सा फून लेता, तो भी अगर मेरा budget होता 12,000 तो Poco M2 Pro मेरे लिए perfect होता, बिकर उसके specification बहुत ही जादा सही है, अगर मेरा मतलब मुझे Poco M2 Pro नहीं पसंद आता, तो मैं जाता, Redmi Note 9 के वो पूरा perfect deal हो जाता है, अगर मेरा budget 10-11,000 होता है, तो मेरे लिए perfect deal हो जाता है, Redmi Note 9 में उसी क्या हो जाता, बिकर्स मुझे इसका color उसके design, उसकी camera quality, एंड जो उसके specification आते है, वो बहुत ही ज्यादा सही लगता है, स्टार्टिंग से मतलब, बहुत बिका है, बहुत बिकने वाला, Redmi Note 9 and Redmi Note 9 Pro Max का भी price डाउन हो गया, अगर आपका 15,000 तक भी हो जाता है, Redmi Note 9 Pro Max जो है, वो आपके लिए perfect deal हो जाता है, जल्दी जल्दी में कई बार बनता मिस्स कर जाता है, तो यार अभी मेरी वीडियो, यही पर हो जाती है कर्थम, अगर आपको मेरी वीडियो को like करते है, comment करते है, share करते है, दोस्तों को भी देना, दोस्तों के भी दोस्तों को भी देना, उनको भी करते है, चैनल को करते है, subscribe वीडियो करते है, और Instagram पे चले Follow, इस्थाट न चाहते हो अगर आपको ब्लीघ की वीडियो मैंने की यह प्लस मैं आपको यह भी बात कहा देना चाहते हो लेना चाहते हो 20,000 से लेकर आगर आपका बजड़ यार, चार लाग तक भी हो जाता है वेज़ा इसका चाहए निन रहेको चाहने को मिल जागी उसको चाह तो मिलते हैं नाक्स्ट वीडियो में वीडियो के साथ, तैंक यू